कि नमस्कार दोस्तों सुमम क्लासेज में बहुत बहुत स्वागत है आप सबीका क्लास 12 में मैथमेटिक्स में जो पोर्षन चल ला है मैक्समा में उसमें मैंने पिछले लेक्षर में बताया था कि कुछ चार सवाल लाएंगे लेकिन किसे कारण वस दो ही कुछ नमर 7 और 10 ही हो 11 और 13 बताएंगे यह जो 11 और 10 काफी इंपॉर्टन कोश्चन है तो इसे हम छोड़ नहीं सकते हैं यहां पर देखें कोश्चन नमर जो है यह 11 और कोश्चन नमर 13 इसके बाद कुछ कोश्चन आगे और बताएंगे मैक्समा मिनमा का जो है लगभग आपको पूरा का पूरा सब्सक्राइब करें लाइक करें वीडियो के शेयर भी करें ताकि यह वीडियो जो है सारे बच्चों तक पहुश भाएं जो भी बच्चे बूर्ड का एक्जाम दे रहें इस बार ठीक है कोश्च आईए कोश्च नमर 11 क्यारा कि यह दी दिया है कि अंतराल जीरो कामा टू में एक सिसकल्टू वान पर फरन जो है यह हमारा फंक्शन है का एक सिसकल्टू वान पर यह वह सारा पॉइंट निकालते थे जिस पर फंक्शन की वैलू या तो मैक्समम हो या मिनमम हो लेकिन यहां पर बोल दिया है कि एक सिसकल्टू वान पर जो फंक्शन का मान है वह उस्तम है एक का मान बताईए अब देखिए ठीक है यह का मान कि फॉंक्शन की जो वैलु है हो इफ मैक्स है कि यह मिनमा मेलु दे रहा है यानि कि किस पॉइंट पर दे रहा है एक इसकाल टूब नब तो यह चीज जो है थोड़ा सा अलग है सवाल इसलिए सवाल को इंपॉर्टन दिया जारा है सबसे पहले हम जो प्रक्रिया है उसको हम करेंगे मेंड फंक्षन हमारे यही है पहले क्या करेंगे कि डी वाइवाइवाइड निकालेंगे डी वाइवाइड याने कि एक्स के रिस्पेक में डिरवेटीव सिंपल है कि यह हो जाएगा तो दी वाई वाई डी एक्स देखें यह हो जाएगा फॉर एक्स क्यूब इसको दुद्धना के चार दुछा के बार यह चीज प्लस चीज है ठीक है अगला जो इस्टेफ हमारा होगा वह डबल डेरिवेटिव को डबल डेरिवेटिव यानिक डी टुवाई वाई वाई यह जो है 12 x isquare minus 124 x ठीक है तो यह हो गया फिस्ट और डेरिवेटिव यह हम इसको वान देते रहे यह हमारा होगा है second order derivative कि second order derivative से ही पता चलता है कि function जो है आप देखिए इसमें क्या करेंगे इसमें बोल दिया है कि जो function की maximum value है अगर देहांस देखा जाए x square to 1 पे है ठीक है x square to 1 पे है तो यानि कि d2y dx square जरूर निगेटिव होना चाहिए देखिए यहां पर d2y dx square x square to 1 पे निगेटिव आना चाहिए तभी यह एक स्कल्ट वन पे हम अगर डवल डेरिवेटिव चेक करें निगेटिव आना चाहिए तभी x square to 1 पे function की जो है value जो उस्तम होगा यानि कि maximum होगा यहां पर देखिए 1 square यह 124 इंटू x यह हो जाएगा 1 square मतलब 1 हो जाएगा यहां पर 1 भी है तो 12-124 यह हो जाएगा माइनस 112 ठीक ना इतना तो पता चल गया कि x square to 1 के जो है double derivative ओ है क्रिडात्मक संक्या यानि कि less than 0 यह less than 0 यह हम यहां पर हम लिक दे रहे हैं कि d2 y y dx square less than 0 किस पर x square to 1 पे इतना तो पता चल गया कि x square to 1 पे function की जो है maximum value इसमें क्या करते हैं फॉर यह चीज़ देखिए फिर अगला step हमारा जो होता है for maximum maximum and minimal maximum minimya के लिए हम क्या करते है misleading yy dx 0 करते है ठीक है maximum timing क्लिए हम क्या करते है किmonskydx 0 करते है dy y dx हमारा क्या है यह है 4 x cube minus 124 x plus a is equal to 0 इसमें दीखे बड़ा important चीज है यहाँ पे x की value निकालना थोड़ा सा कठीन हो जाएगे क्योंकि यहाँ पे a हमको पता नहीं है एक unknown quantity लेकिन हमें क्या है कि इसमें दे दिया है कि x is equal to 1 एक point है जिसमें यहाँ से फॉंक्शन की maximum value आ रही है that means कि जो x की value निकल के आती है वो जो dy y बार dx जब 0 करते हैं तो वहीं से सब तो निकल के आता है ठीक है यानि कि x is equal to 1 जो है इस equation को satisfy करेगा यानि कि यह जो है अगर हम x की value यहाँ पर रख दें q 124 into यहाँ से 1 plus a is equal to 0 यह हो जाएगा 4 यह 124 plus a is equal to 0 यह हो जाएगा 120 minus 120 a is equal to 0 यहाँ से एक की value क्या हो जाएगी 120 ठीक है यहाँ से एक की value आप एंसर भी मिला सकते हैं एक की value जो है 120 होगा थोड़ा से अलग टाइक वो कोशन है देखिए एक ही value 120 होगा तब जाके function की maximum value यहाँ पे जो function है x के power 4 minus 62 x square plus यहाँ पे 120 रख देंगे 120 x plus 9 रख देंगे तो function की maximum value आएगी किस point पे x square to 1 पे इस बार जो यह function की maximum minimum value नब पुछके थोड़ा सा अलग टाइप असा अलप हो दिया ठीक है तो question number 11 हो गया question number 13 करते है सवाल को पढ़निक जरूत है कह रहा है कि ऐसी दो संख्याएं ग्याद कीजिए जिनका योग जो है 24 हो और जिनका गुणफल उस्ता हो maximum हो देखिए यहाँ पे यह चीज है question number 13 इसी दो संख्याएं ग्याद कीजिए जिनका योग जो है 24 हो और जिनका गुणफल क्या हो उस्ता है इसमें ऐसे करना है कि suppose करें कि माना कि दो संख्याएं x और y हैं जिनका योग फल क्या है 24 है ठीक ना लेकिन इन दोनों संख्याओं का गुणफल हो माइक्समा माना चाहिए देखिए इसको समझे क्या कहा रहा चाहिए कि जैसे 24 को ऐसे दो भाग में तोड़ना है जैसे 24 को तो हम तोड़ सकते है कि 23 प्लस 1 ठीक ना 24 होगा लेकिन इन 23 इन टू 1 जो है यह मल्टपाई करें तो 23 आएगा चाहे तो हमें इसमें ऐसे तोड़ना है कि जो मल्टपिकेशन हो इन दूनों नम्मर का वो मैक्समा माना चाहिए जैसे हम बात करें 12 इन टू 12 इस मल्टपाई देखिए 144 हो जाएगा इनको एड करने पे 12 12 जो है 24 हो जाएगा 10 10 प्लस 14 भी हो सकता है ठीक ना 10 और 14 जोड़ेंगे 24 हो जाएगा लेकिन 10 और 14 जो मल्टपाई करेंगे तो 140 आएगा इसमें क्या possibility है 24 को ऐसे दो नमबर में जोड़ा जोड़ा जाए कि sum करने पे 24 है और multiplication करने पे maximum value है क्या आए इससे important नहीं है लेकिन multiplication करने पे maximum value होना चाहिए यानि कि हम माल लेते हैं कि उसका multiplication एक नया function माल लेते हैं x into y यह जो चाहिए x into y x into y यही हमें maximum होना चाहिए यानि कि f इसी का max बताना है x into y तो हम क्या करेंगे कि यह जो हमारा इस टारिक यह जो पहली condition से है x plus y 24 हो इसमें लिखना पड़ेगा एक संख्या x दूसरी संख्या y है x plus y 24 multiplication जो है maximum होना चाहिए इसी को हमें यह चीज क्या करना है बताना है यहां से क्या करेंगे कि अभी तो यह दू variable में है x और y में है इसको हम एक variable में या तो x या तो y में function को बनाएंगे तो हम लोग x में ही बनाते आये हैं और x में function को solve करते हैं तो यहां से क्या करेंगे कि y को limit कर देंगे यहां से y की value क्या जाएगे y की value हो जाएगे 24 minus x ठीक ना यह जो चीज़ हो जाएगा 24 minus x अब देखिए यह जो चीज़ है पूरा पूरा x का function हो गया अगर x मलटाई कर दें हम x का 24 में होगा 24 x x का x में होगा अब ध्यांस देखा जाएगे यह function जो है पूरा का पूरा variable x में होगा 24 minus x यह चीज़ हो गया y यानि कि अब जो है इसके पहले शवालों में क्या होता था कि हमें function दिया रहता था और डारिक पूर्स रहता था कि उसका maximum minimum value बताईए उस दम और निमतम बताईए लिकन अब क्या करना है कि function हमको खुद बनाना है और उसका maximum minimum value बताना है अब यह हमारा क्या हो गया star equation इसको दे दीजिए ठीक ना अब क्या करेंगे कि dy y dx maximum minimum के लिए वहीं पर करिया first order derivative dy y dx यहाँ पर 24 x का 1 हो जाएगा यहाँ पर x square पर 2x हो जाएगा double derivative निकाल लेजिए d2 y y dx square हो जाएगा x का 1 यह finally क्या हो जाएगा minus 2 ठीक है तो यहाँ से यह dy y dx है और d2 y y देखें यहाँ पर हम देख रहे हैं कि d2 y dx square है minus 2 जो की 0 से कम है ठीक है तो यहाँ पर first order derivative second order derivative अब जो है dy y dx है जो भी point निकल के आएगा critical point x की value करांतिक बिंदू जिसको भोलते हैं वो जो है हमेशा हमेशा उस point पर function का मान जो है maximum ही आएगा क्योंकि d2 y y y dx square check करने की ज़रूत ही नहीं है minus 2 ही रहेगा क्योंकि d2 y y y dx square x का function ही नहीं है minus 2 है तो आप चाहिए d2 y y y x square किसी point पर check करें तो क्या करेंगे कि उचिस्ट और निम्निस्ट मान के लिए उचिस्ट यह आपको लिखना पड़ेगा मैंशा उचिस्ट निम्निस्ट मान के लिए वही maximum और minimum के लिए d y y dx क्या करेंगे जीरो आपको यह exam में लिखना पड़ेगा थोड़ा सब d y y dx must be 0 d y y dx हमारा क्या है 24 x minus x square देखे यहां से बच्चे जिए सुचते हैं कि यहां पे x की दू value निकल के आएगे एक तो यहां पे हो जाएगा 24 एक्स कॉमन ले ले लिजें इस साइड ठीक ना यहां से यहां पे x था यहां पे x था x कॉमन ले लें यहां से जब बारी बारी से 0 करेंगे इस बार इसको 0 करेंगे 24 minus x square to 0 यहां से जो x की value आएगी 24 आएगी ठीक ना और एक बार यह जो है एक्स की value 0 आएगी एक्स की value 0 पे तो हमारा invalid हो जाएगा क्योंकि x square to 0 रखेंगे तो y जो हमारा यह चीज 0 हो जाएगा function की value 0 हो जाएगी जो के invalid होगा तो हमारा जो x square to 24 ठीक है यहां पे थोड़ा सा देखें यहां पे यह थोड़ा सा गवड हो गया है की जो dy y dx है वह हमने गलत रख दिया है यह dy y dx यह था हमने main function ही रख दिया है 24x थोड़ा सा यहां पे calculation mistake हो गया है sorry dy y dx तो हमारा यह है ना 24- 2x यह हमारा dy dx यह 24-2 इसकों फिर से लिख देते हैं चलिए थोड़ा सा mistake कभी-कभी हमारा भी ध्यान 24-2x यह हो जाएगा dy y dx यह चीज है यह हो जाएगा dy y dx यह चीज है 24 2x हो जाएगा x की value जो है यहां पे 12 ठीक है x की value 12 यानि कि यह जो संख्याय है दो हिस्सा माने थे एक संख्य एक माने थे दूसरा y x की value निकल के आ गया है अब x की value उसमें रख देंगे इसको भी हमें कोई नाम देना पड़ेगा कहीं से भी निकार करते हैं यानि कि 24 को हम जो है 24 को दो हिस्से में बाटने का मतलब है कि एक हिस्सा 12 और एक हिस्सा 12 यानि कि 12 प्लस 12 24 हो जाएगा और 12 का मुल्ट्पाई करेंगे 12 x 12 यह जो multiplication आएगा वह maximum आएगा इसके लब अगर हम कुई भी 24 को दो हिस्से में बाटने है उनका sum तो 24 हो जाएगा लेकिन उसका multiplication जो है maximum नहीं आएगा ठीक है तो यह थोड़ा सा इस तरह के सवालों को हमको लगाना पड़ेगा ठीक है नेक्स question करते हैं question number 14 क्यारा ऐसी दो धन संख्या है एक्स और वाई ग्यान किजिए ताकि उनका जो summation साथ हो और X into Y की उस्तम हो यानि कि यह जो function हो गया है इसकी value जो है maximum होना चाहिए तो क्या करेंगे कि यहां पर दो condition दिया हुआ है X और Y है ऐसे दो शंख्या है गयात करना है जिनका summation यानि कि X plus Y साथ हो इसको equation नमबर 1 देते हैं और उनका multiplication है इसको function एक नाम देते हैं इससे multiplication product P से नाम देते हैं P फाफ प्रोडक्ट जो है यहां पर function को हम लोगो हम ऐसा एप सही दिखाते हैं तो ऐसा कुई जरू नहीं कि आप जो है लेटर्स दिखा सकते हैं यह चीज हो जाएगा एकस वाई यह देखिए पी है function दो वेरियेबल में एकस और वाई दोनों में है लेकिन हम तो derivative हो चायब कुछ भी हो function जब एक वेरियेबल में होता है तो function का आप क्या करते हैं derivative कर पाते हैं यहाँ पर function का आप निकालना चाहिए dpy अगर dpy dx निकालना चाहिए तो आप नहीं निकाल पाएंगे यहाँ पर नहीं निकाल पाएंगे जब तक एक वेरियेबल में function नहीं होगा तब तक आप नहीं कर पाएंगे तो क्या करेंगे समख्रण X से Y का मान जो है समख्रण X से Y का मान जो है 60- X हो जाएगा यहां पर हो जाएगा P ये X Y का मान जो है 60-6 का holl q ठीक है ये जो चीज भी है 60-6 का holl q अगर चाहे तेसी ओपन कर दी चाहे अप्रण दीजित यह जो पी है पी है फंक्षन पुरा का पुरा एक्स में हो गया सबसे पहले क्या करेंगे कि dpy dx यह जो derivative है यहाँ पर याद करिए यह पहला फंक्षन है और यह दूसरा फंक्षन है यहाँ पर first into second लग जाएगा first into second अगर याद होगा तब first into second हम फिट से याद दिला देता है कि कोई फंक्षन अगर u into v type का हो इसका अगर df by dx बताना है तो क्या करता है कि इसमें पहले फंक्षन मल्टाई में होना चाहिए यह फंक्षन divide में अलग रूल होता है कि यह हो जाता है d u by dx भी जो करते हूँ इस बार u जो करते हूँ रहता है और दूसरी वाले फंक्षन का जो दूसरी अस्तान पर उसका derivative with respect to x यह चीज होता है यहीं चीज यहां पर भी लगाएंगे तो d u by dx x का derivative x का derivative 1 हो जाएगा यह दूसरा वला जो function है यानि कि 60-x का whole की भी जो करते हूँ अब क्या है कि पहला वला function जो करते हूँ रहेगा तुसरी वाले function का derivative हो गाता 60-x का whole की यह x के power n वाले rule से लगेगा तो यह 3 आगे आ जाएगा 16-x इसमें एक power कम हो जाएगा फिर 60 का होगा 0 और x का होगा 1 यहां पर minus 1 हो जाएगा ठीक है यह जो है function का derivative होगा बहुँ जादा important है और यह अगर derivative आप गलत करेंगे तो गबड़ जाएगा function का double derivative भी निकाल लेते हैं लगे है क्योंकि इसका use होगा d2 by dx square यहां पर y भी ले सकते हैं आप y ले ले जाएगा क्योंकि y पे ज्यादा अभ्यास हो जुगा है 60-x का whole की होगा यहां पर 3 आगे आ जाएगा 60-x एक बार और derivative होगा x square हो जाएगा देखिए 60 का face chain rule भी होगा 60 का 0 और x का minus 1 यह चीज हो जाएगा अब फिर से यहां पर यह चीज देखा जाए तो first into second यानि कि 3x 3x का derivative हो जाएगा 3 यह second वाला function जियों करती हूं 60-x का whole square plus देखिए यह minus था 0-1 minus होगा तो यह चीज माइनस हो जाएगा इसको माइनस यहां पर कर दिजी अब जो है माइनस यह हो जाएगा 3x 60-6 का whole square का derivative हो जाएगा 2 आगे आएगा 60-6 पावर कम हो जाएगा और 60 का 0x का minus 1 थोड़ा से इस बार इसको फिर से हमारेंज कर देते हैं 0-3 हो जाएगा माइनस 3 हो जाएगा 60-6 का यह जो है थोड़ी से प्रावलम क्रिएट कर रहा है कि derivative थोड़ा सा ना प्रैक्टिस इसलिए कराया गया तो सूरू में यह सब application आप derivative है यह 3-60-6 square यह जो चीज है 6x यह माइनस माइनस इसको प्लस कर देगा और यह 60-6 अब जो है यह तो हमारे double derivative आया अब क्या करेंगे कि for maximum minimum के लिए dpy dx यह देखिए first order derivative zero करते हैं और क्योंकि x की value वहीं से निकल के आएगे पॉइंट हमें अभी ढूंबना है कि जिस point फॉंक्शन की value जो maximum for maximum and minimum यहां पे आप हिंदी में लिखेंगे जो English medium बच्छात रहे हैं for maximum minimum लिखेंगे for maximum and minimum maximum minimum के लिए आप क्या करेंगे कि dpy dx 0 कर देंगे चलिए dpy dx क्या है यहां पे लिख लिए पहले है यह 60-6 का इसल क्यों कि यह जो है 0-1 तो माइनस हो जाए गए तो 3 एक्स इंप्रोटन्ट है 3 एक्स इस 60-1 इसका प्ली स्कॉर्ण फॉल तो जीडेगे यहां पे 60 माइनस x का cube है यहां पर 60-x का square है यह 60-x का square common ले लिए जाए है तो धिहान से देखेंगे तो यहां पर बज़ाएगा 60-x यहां पर बज़ाएगा minus 3x ठीक है यहां पर 2 bracket 0 है 2 bracket को बारी-बारी से यहां से 2 value निकालेंगे यह 60-x हो जाएगा 4x is equal to 0 जब इसको 0 करेंगे और इसको 0 करेंगे यहां से 1x के value आजाएगे 60 और इसको जब 0 करेंगे तो 60-4x is equal to 0 60-4x एकस के value आजाएगे 15 चोकर साथ 15 अब देखें यहां निकल के आए x की दो value यह जो है x is equal to 6 और x is equal to 15 यहां पे अब x is equal to 60 पे अगर ध्यांज देखा जाए यह जो है अगर x अकेले 60 हो जाए तो y तब तो 0 हो जाएगा अगर अगर लेटरिली देखा जाए एकस अगर 60 हो गया तो y अगर 0 होगा तब तो यहां पे product जो है 0 हो जाएगा देखने जब कि product क्या होना चाहिए maximum होना चाहिए यहां तो product चुरुआ रहा है यानि कि x is equal to 60 जो है invalid होगा यह माने नहीं होगा x is equal to 15 पे ही जो है हमारा function का जो अभी इसको check करने क्या सकता नहीं है d2 by dx square जो है यह negative आएगा ही आएगा ठीक ना आप चाहिए तो check कर सकते हैं देखिए अगर यहां पर रखें तो 60 माइनस 15 यह करेंगे तो बड़ा से square है यह बहार negative है यह भी negative है तो यह नमर बहुत छोट है ओवराल आप देखेंगे कि यह जो है रिडात्मक संख्या आएगा at x is equal to 15 पे यहां पर लिख देते हैं ठीक ना कि यह double derivative d2 by dx square at x is equal to 15 negative आएगा इसलिए x is equal to 15 पे जो है function का जो product है इसमें कुछ कह रहा है ऐसी दो संख्या यहां की एक 15 हो जाएगा और दूसरा क्या होगा यहां पर समय करने एक में रख दें तो 15 plus y is equal to 60 हो जाएगा y की value हो जाएगी 60 माइनस 15 तो y जो है जाएगा y यहां पर 45 यह जो है एक हिस्सा हो गया x is equal to 15 और दूसरा जो हिस्सा है y वो हो गया 45 x और y को 60 को ऐसे दू हिस्सें बाढ़ दिया गया जिसका जो है sum जो है 60 आएगा या product जो है maximum होगा यह चीज आपको करना पड़ेगा आप answer भी मिला सकते हैं देखें कोश्चन नमर 14 का 45 और पंदर है 15 और पंदर हो 45 मतलब वह इस आठ को दो हिस्सें बाढ़ना है तो आप answer भी देख सकते हैं तो बिल्कुल एक एक तरह से कह सकते हैं कि maximum minimum का जो एक pattern है इसकी जितनी भी सारे सवाल है इसमें कुछ वैसन नया चीज नहीं है आप हमेशा dyydx d2ydx square ना फॉस्ट अडर डेरिवेटिव सेकेंड डेरिवेटिव फिर maximum minimum के लिए एक जो इसमें कुछ आपको वैसन नया करने के ज़रूप नहीं एक दो कुशन और हम बता दे रहे हैं वर्ट परण काफी इंपॉर्टेंट है एक्जाम में आते हैं तो अभी एक्जाम आते हैं सारे सवाल जो है सवाल हो जाएंगे मैं इसको अभी हिंट दे रहा हूं ऐसी दू शंख्याएं एक्स और वाई ग्याद किजिए जिनका यूग 35 और गुननफल देखे एप सेम टाइप के सवाल है जैसा चौधा मैं वैसा कि पंदर एक्स प्लस वाई इसक एक्स के टर्मन निकाल लेजिएगा इसको उस तम एकदम सेम टाइप को कोशन ऐसी दो धन शंख्याएं गयाद किजिए जिनका यूग 16 हो और जिनके घौनों का यूग निम्तम हो अब देखें कोशन नमर 16 हम बता दे रहे हैं कोशन नमर 16 उसके आगे भी जिमेट्टी वाले जो प्रावलम है उसको मैं बताऊंगा कोई भी ऐसा नहीं कि देखें हर टाइप को सवाल को करने की आवशिक्ता है मैं कोशन नमर 16 देखें सवाल है कि ऐसी दू संख्यां ग्यांती जिए एक्स और वाई जिनका योग जो 16 हो जिनके घनों का योग यानिकी क्यूब का जो शमेशन है वो मैक्समा होना चाहिए हमने उसको एफ मान लिया फिला यहीं चीज हमें बताना है क्या होना चाहिए एफ मैक्स अब देखें यह लिए एक्स और वाई क्यालें उनको जोडने पर 16 लेकिन का क्यूब करने पर क्यूब करके जोडने वह जो जो फ मैक्स बोधना च्छाए है यह सवाल है फिर सभ्यवीं क्या करेंगे संव्यक्रण ए kmh x से संव्यक्रण एक से क्या कररेंगे यहां पर वहां से y की value निकाल लेंगे y की value simply क्या जाएगे क्योंकि function का derivative करने के लिए हमें function हमेशा one variable में होना चाहिए यहाँ पर f जो है x और y दू variable में है तो यह इसका ना d y y d x ने लेगा कुछ निकले गाज नहीं यहाँ पर जो है थोड़ी सी इसकी होगी तो y को जब हम इसमें current कर देंगे तो अब हो गया ठीक है अब इसको आप y दे दीजे ना अब क्या करेंगे कि for maximum minimum याने की d y y d x के लिए maximum minimum के लिए हम लोग क्या करते हैं d y y d x एकदम यह कही pattern पर सवाल ही लगता है important है कि आप उस सवाल को जो है उस formula है आप देखिए एक तरह से एक सवाल हो यह हो गया कि यह एक function है इसका maximum minimum value बताइए वो point पहले ढूलेंगे यह चीज हो जाएगा derivative 16 minus x का square देखिए 16 का 0 और x का यहां पर हो जाएगा x का 1 होगा लेकि माइनस 1 है यह जो चीज है यहां पर d y y d x फिर से हम लिख देते हैं 3 x square यह हो जाएगा minus 3 यह 16 minus x का square ठीक है एक बार और derivative निकाला जाएगा इसको हम यह चीज है करतेते हैं और जो है d 2 y y d x square लगया है डबल derivative भी यह हो जाएगा 3 x square x square का हो जाएगा 6 x इसमें तो आप मैं उमीद करता हूँ कि इसमें दिक्कत नहीं हो जाएगा बहुत simple derivative है derivative तो इतना बताया गया है आप लोग को इस चार पांच exercise जो है पूरा derivative derivative ही चल ला था अलग-अलग type के function का derivative किया गया था मैं अभी इस पूरी चेप्टर जैसे maximum minimum होगा यह book जो है खतम हो जाएगा इसमें दो topic छोटा हुगा है increasing और decreasing function और एक approximation और एक जो हमारा दूसरा चेप्टर है inverse function वह मैं बता दूँगा यह पूरी book जो है आपको खतम हो जाएगी ठीक ना तो part 1 जो है आपको 12 में आप इसमें तबाब पाएंगे कि कोई भी portion आपको छोटा नहीं मिलेगा double derivative क्या हो जाएगा यह 6x 2 आगे आएगा क्योंकि x के power n वाला rule लगेगा यह हो जाएगा solar minus x solar का और x का यहाँ पे इसको लिख लीजे एक बार फिर से double derivative d2y x square is 6x minus minus plus हो जाएगा 6 solar minus x ठीक है इसको आप जो क्या करिए समेकर नमर 2 दे देजी फिर से वही काम for अब देखे इसको लिखने का मन नहीं कर रहा maximum and यह कहीं चीज लेकिन आपको एक्जाम में लिखना पड़ेगा ने तो फिर कट जाएगा for maximum minimum के लिए क्लिए dyy dx dyy dx 0 इसमें important यह भी होता है कि आप x कैसी value निकालते हैं कभी कभी आपको solve करने वह काफी दिकत होता है तो वह जो है यह चीज 0 देखे 3 यहां पर है तो 3 क्या करें क्यादे से कॉमा ले लिए यह चीज हो जाएगा x square solar minus x square यह x square minus x square x square to 0 अब देखें यहां पर x की value कैसे निकलेगे एक तू square है इधर जाएगा तो 16 minus x का यह चीज square है इसको पहले लिख लेजी 16 minus रहने दीजी square square एक तरह से समझे की कट जाएगा यहां पर x की value हो जाएगी solar minus x x गुदार लाएँगे यह 2x solar x की value क्या जाएगी 8 आ जाएगी एक 8 होगा और यह दूसरा क्या हो जाएगा y दूसरा y भी हमारा क्या हो जाएगा इसमें लिखेंगे x का मान x का जो मान है semicolon 1 में रखने पर यह चीज हो जाएगा 8 plus y is equal to 16 y की value जो है 8 आ जाएग इस तरह से हमने 16 को दो ऐसे भागों में तोड़ दिया जिनका योग जो है 16 तो हो लेकिन उनका जो cube का योग होग यानि maximum होग मेक्स होगा वह 8 cube प्लस 8 cube यह चीज होता है 512 और 512 यह चीज पूछ रहा है इसमें पूछ रहा है कि 16 को ऐसे दो भावन तोड़े या ऐसी दो संक्याइं यहाद कीजिए जिनका योग 16 हो और जिनका cube का योग maximum हो ठीक ना इस इस अलग तरह से पूछ रहा है पूछ नंबर जो है यह देखिए यहां से 13 14 15 16 यह सवाल जो है काफ़ी important है बोर्ड में अक्सर पूछ जाते हैं उसके बाद जो है थोड़ा सा अलग type के आपको सवाल मिलेंगे यह पूछ जो में T होगा अभी सारे बच्चियों से मैं request कर रहा हूँ जो class 10 में है जो हम पढ़े हैं उसमें बेलन का आयतन संकु का आयतन और यह जो है गोले का आयतन थोड़ा सा फार्मला आप देख लेंगे क्यूब और जो घन और घनाप का जो आयतन है आयतन और प्रिष्टिय छेतरपली यानि की surface area उससा फार्मला थोड़ा देख के आएंगे संकु में भी तिरिय कुछ आई क्या होता है यह सब सारा चीज यह जो है एक यहां से भी सवाल आते हैं काफी 19 से लेके 19 से लेके यह देखे 26 तक यह जो है 78 question और भी काफी important है maximum minimum का अगर आप इतना question maximum minimum का मैंने जितना बताया अगर लगा लिए तो मैं sure हूँ कि आपका board का exam में कोई भी सवाल कहीं से भी आया maximum minimum नवाकर लग जाएगा इसमें जो trigonality वाले हैं वो काफी important हैं देखे यह आप तो खुद से करने fx is called to sin x plus cos x यह x blank से 0 पाई है ठीक ना ऐसे मैंने एक दो question करा है trigonality वाला और यह वाला trigonality का और यह जो problem है 13 14 15 16 इस तरह के problem जो काफी पूछे जाते हैं जैसे आप तो solve paper आ गया है है ना तो उसे solve करके बताया जाएगा उसमें आपको दिखाया जाएगा किस तरह से सवाल पूछे जा रहे हैं और लगवाफ हम लोग जो part one की समाप्ती की तरफ है जो book है दूसरा जो part है इसका पूरा का पूरा जो integration है जिसको हम समाकलन बोलेंगे समाकलन उसी बच्चे को समझ में आएगा जिस बच्चे ने यह जो है यानि कि derivative बहुत अच्छे से बढ़ा है आप देखिएगा जब मैं समाकलन शुरू करूंगा तो आप देखेंगे कि पूरा का पूरा derivative आ रहा है उसमें derivative अगर नहीं पता है तो आप समाकलन भूल जाहिए कि हमें समझ आएगा तो वह जो है उसमें कोई ऐसे mixed type का चेप्टर नहीं है जैसे इसमें माल जे क्या है कि relation function था determinant था मैटिक्स था inverse function था तमाम तरह चीजे थी इसमें पार्ट वन में जबकि पार्ट टू में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है पूरा का पूरा समाकलन नहीं है यानि कि calculus का portion है उसमें आप बच नहीं सकते हैं कि चलो इसको ना करके इसको करनूंगा वो समेटिक्स है डिटर्मेंट है यह सब चीजे नहीं चलेंगे आप अगर आपको पार्ट टू में पार्ट टू से बहुत ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं और competition की दिरिष्टी से जब आप 12th के बाद जब exam देंगे किसी इंवर्शिटी का किसी आई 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 टी जे किसी भी exam में देंगे तो वो पार्ट टू बूक है बहुत ज़्यादा important है calculus का जो integration portion है very important ठीक है अब मैं फिर एक बार कह रहा हूं जो बच्छे इस channel पर नए है अपना सुझाव दे सकते हैं उनको लगता है कि अगर हम और बहतर तरसे बता सकते हैं कोई उन्हें लगए कि अगर सर ऐसे बताते हैं या कुछ ट्रीक हो चाय कुछ कमिया हो उसे प्लीज कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं आप वेक्तिकाद रुप से फोन करके भी बता सकते हैं सुमम सर को चाय है मुझे मेरा नाम सुधिर भार्दवाज है मैं बार बार बोलता हूं किसी बच्छों के यह न लगए कि जो सारे बिश्य को पढ़ाने वाले एक ही अध्यापक हैं टीजर हैं हम लोग सभी अपने बिश्य में भारंगत हैं ठीक न हर कोई कम सक मास्टर डिगरी क्या हुआ है मेस्टी क्या हुआ है अभी तो एक वर्दमान में पीचडी भी कर रहे है और चैनलों पर देखते हैं पढ़ाते वढ़ाते कम हैं इधादर की बाते ज़्यादा करते हैं अभी आपको जरूर बात अच्छी लगेंगी लेकिन बाद में आप देखेंगे कि जब आपका एक्जाम आएगा यह सारे सवाल जब लगाए हुए जिस किसी ने भी लगाए हुए वहीं काम आएगगी वास्तिविक्ता यहीं है कितना भी कोई बहखा दे पूरा 30-30 मिनट के वीडियो लोग मना देते हैं उसमें पता चबता है कि एक-दो सवाल लगा है है ना सिर्फ बात-वात करने में इधार-दार कैसे पढ़ें कैसे नहीं पढ़ें तमाम दर एक चीज़ें देखिए पढ़ाई कोई सौर्ट कट नहीं है बीना पढ़े आप बोर्ड में अच्छा नंबर लाई नहीं सकते हैं यहीं वास्तिपता है इस पर आपको एकदम डटे रहना है यहीं चीज़ देखिए मेरी बाते समझ में आएंगी बाद में कि सर सही कह रहे थे हैं आपको जब सवाल लगाया वा नहीं रहेगा आपको सवाल लगा-लगाया मिलेगा तो आपको यहां पर ज्यादा अच्छा महसूस होगा कि चलो सवाल लगा है हम एक बार करें और अपने परिश्णम पर भरोजा रहें अपने आप पर भरोजा रहें थैंक यू थैंक यू सो मच